राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाएंगे आलू की बहुत ही शानदार रेसिपी। अगर आप इसे एक बार बना लिए और इसका स्वाद चख लिए तो मेरी गारंटी है आप इसे हर बार बनाना पसंद करेंगे। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और ये झटपट बनके तैयार होती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने आलूओं को उबाल लिए हैं। आलू को उबालते समय ध्यान रखें, आपको आलू को ज़्यादा नहीं उबालना है। सारे आलूओं को छील लेंगे। जैसे आपको आलू को 80-85% ही उबालना है। सारे आलूओं को छील लिए। अब यहाँ पर हम इसे कट करेंगे। देखिए आलू को हमें इस तरह से कट करना है, one by two, two by four करना है, यानी एक आलू में हमको आठ पीसेस करनी है। देख सकते हैं। इसी तरह से सारे अपने आलू को कट कर लेंगे। आलू को कट करते समय देख रहे हैं हमारा आलू बिल्कुल नहीं टूट रहा है, यानी हमारा आलू ज़्यादा नहीं उबला है। तो चलिए सारे आलूओं को कट कर लेते हैं। अब इसे साइड करेंगे और एक छोटा सा मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले एक मिक्सी जार लेंगे। तो मसाले में सबसे लेंगे दो बड़ा चम्मच धनिया और यहीं पे दस से बारह काली मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा और दस से बारह यहाँ पे हरी मिर्च। आप अपने तीखे के अनुसार ले सकते हैं। दस से बारह लहसुन की कलियाँ, यानी पतली पतली है, मोटी मोटी हो तो दस से बारह काफ़ी है। सभी को डालेंगे और इसे बिना पानी का पीस लेंगे। सब्जी बनाने के लिए हम दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। आधी चम्मच लेंगे जीरा, आधी चम्मच लेंगे यहाँ पे सरसों। दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। यहाँ पे सरसों जीरा अच्छे से चटक गया है। गैस को कर देंगे बंद। अब यहीं पे डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी मिर्च और आधी चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे चिकन मसाला, आधी चम्मच हल्दी। सभी मसाले को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद से ये हमारा पिसा हुआ मसाला ले लेंगे और इसे भी मसाले के साथ भूनेंगे। गैस को ऑफ रखेंगे क्योंकि सूखी मसाले हैं, जल जाएगी। अरे मसाले जले ना तो थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल देते हैं। हल्का पानी डाल के मसाले को अच्छे से भूनेंगे। गैस को कर देंगे ऑन, इसे लो फ्लेम कर देंगे। तो देखिए मसाले को लो फ्लेम पे भूनते हुए करीब तीन से चार मिनट हो गया है। बहुत ही बढ़िया इसमें कलर आ गई है। तो यहाँ पे हमारे मसाले लमसम भुनी गई है, लेकिन थोड़ा पानी और डाल के इसे और भूनेंगे ताकि मसाले जितने अच्छे से भूनती है उतना ही बढ़िया सब्जी में टेस्ट आती है। थोड़ा पानी डाल के इसे और एक से दो मिनट तक भून लेते हैं लो फ्लेम पे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारे मसाले भून चुका है, करीब दो मिनट से भून रहा है। अब यहीं पे अपना कटा हुआ आलू डाल लेते हैं और इसे मसाले के साथ मिक्स करेंगे। स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसे मिक्स करके दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे।
तो देखिए दोस्तों, इसे पकाते हुए करीब तीन मिनट हो गया है। बहुत ही अच्छे से हमारा ये आलू मसाले के साथ पक गया है, यानी मसाले बहुत ही अच्छे से कोट हो गया है। गैस को करते हैं बंद। थोड़ी सी डालते हैं धनिया पत्ता। थोड़ा सा हल्के हाथों से चला लेते हैं ताकि धनिया पत्ता अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसे फटाफट सर्व करेंगे। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। इसमें से बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाइए और इन्जॉय कीजिए रोटी पराठे के साथ। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। और हमारे चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लिए ओके बाय।